Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज हम फिर एक नया चैप्टर लेके आए हैं रिवीजन के लिए, यानी कि कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। ये चैप्टर जो हम आज रिवीजन करने वाले हैं, इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन हम आपको पहले करा चुके हैं। तो इस चैप्टर में हम क्या कराएंगे, हम फटाफट चैप्टर के मेन मेन पॉइंट्स को समझेंगे, साथ ही कुछ क्वेश्चंस भी हल करेंगे। तो आज जो हम लेकर आए हैं वो है class 11th, हमारा सिलेबस है इलेक्टिव और हमारी बुक है इलेक्टिव की अंतरा भाग एक। ये बुक हमारी दो खंडों में विभक्त है, गद्य खंड और काव्य खंड। आज जो हम कराने जा रहे हैं चैप्टर वो है हमारे गद्य खंड से। अध्याय है तीन, Torch bechne vale. ये जो कहानी हमारे सामने प्रस्तुत करी है ये हरिशंकर परसाई जी ने लिखी है। इस कहानी में इन्होंने टॉर्च को माध्यम बनाया, जैसे टॉपिक ही हम देख रहे हैं Torch bechne vale. तो एक तो टॉर्च को माध्यम बनाकर हमारे समाज में फैले हुए पाखंड को उजागर करने का काम हरिशंकर परसाई ने किया है कि लोग किस तरीके से हमारी आस्थाओं का खिलवाड़ करते हैं, ये सभी हम इस पाठ के अंदर जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, क्योंकि रिवीजन है तो फटाफट हम रिवाइज भी कर लें। तो क्या है यहाँ पर, Torch bechne vale का बदला हुआ रूप। क्या लेखक Torch bechne vale को चौराहे पर प्रतिदिन टॉर्च बेचते देखता था, परंतु बीच में वह कुछ दिन चौराहे पर दिखाई नहीं दिया। कल अचानक लेखक ने उसे चौराहे पर देखा, लेकिन वह टॉर्च नहीं बेच रहा था। उसने अपनी दाढ़ी बढ़ा ली थी और लंबा कुर्ता पहन रखा था। उसका बाहरी रूप पूर्णतः बदल चुका था। क्या हुआ, अब लेखक जिस एरिया में रहते थे उस एरिया में एक चौराहे पे एक व्यक्ति टॉर्च बेचता रहता था। बहुत दिन से गायब था, आज आया तो आज उसका बाहरी रूप बढ़ा, एकदम बदला हुआ था। बड़ी बड़ी दाढ़ी थी, वस्त्र भी बदले थे। तो भाई लेखक बड़ा ताज्जुब करते हैं। लेखक द्वारा टॉर्च वाले पर किया गया व्यंग्य। अब लेखक भाई जानना चाहते हैं कि क्या बात है, और जब वो जानते हैं तो एक व्यंग्य करते हैं उसके ऊपर। लेखक ने Torch bechne vale का बदला हुआ रूप देखकर उससे इसका कारण पूछा। टॉर्च वाले ने उत्तर दिया, अब तो आत्मा के भीतर टॉर्च जल उठा है, ये सूरज छाप टॉर्च अब व्यर्थ मालूम होता है। जब उन्होंने पूछा कि भाई तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, तो उन्होंने बोला मेरे आत्मा के अंदर की टॉर्च जल चुकी है, अब जो मैं टॉर्च बेच रहा था सूरज छाप वो अब व्यर्थ है। क्यों? क्योंकि हम टॉर्च तो हमारे अंदर ही है। तभी लेखक उस पर व्यंग्य करते हुए कहता है, तुम शायद संन्यास ले रहे हो, जिनकी आत्मा में प्रकाश फैल जाता है वह इसी तरह हरामखोरी पर उतर आता है। क्या साहूकार ने ज्यादा तंग करना शुरू कर दिया? क्या चोरी के मामले में फंस गए? आखिर बाहर का टॉर्च भीतर आत्मा में कैसे घुस गया? तो अब भाई जब उन्होंने पता, जब उसने ऐसा बोला तो उन्होंने बोला कि लगता है कि तुम संन्यास लेने वाले हो, यानी कि हरामखोरी करने वाले हो। तुम आखिर तुमने ये संन्यास लेने की सोची क्यों? क्या तुम्हें जो है तुमने किसी से कर्जा लिया था तो वो क्या तुमसे कर्जा उधार मांग रहा है? क्या तुम किसी चोरी चकारी के चक्कर में फंस गए थे? क्या कारण है कि जो तुम्हारा बाहर का जो टॉर्च था वो अंदर आत्मा में घुस गया? तो ये एक व्यंग किया कि आखिर एक अच्छा खासा गृहस्थ आदमी काम धंधा करने वाला संन्यास लेने क्यों जा रहा है, क्या कारण है? तो इसका मतलब इसके पीछे कोई उसका मतलबी कारण है।
दोनों मित्रों द्वारा काम धंधे का आरंभ करना। अब जब उन्होंने ऐसा पूछा तो वो क्या करता है, Torch bechne vale जिसने दाढ़ी बनाई थी, उसने बोला कि मैं आपको अपनी कहानी सुनाता हूँ। अब उसने वो कहानी सुनानी शुरू करी जिसके कारण उसका आज ये रूप बना हुआ था। तो ये दो मित्रों की कहानी थी, दोनों मित्रों ने काम कैसे शुरू किया, क्या हुआ, ये शुरू करते हैं। Torch bechne vale लेखक को सारी कहानी कह सुनाई। वह लेखक को बताता है, पाँच साल पहले मैं अपने मित्र के साथ निराश एक जगह बैठा था। हमारे सामने आसमान को छूता एक ही सवाल था, पैसा कैसे पैदा करें। परंतु भरसक प्रयास करने के बाद भी हमें कोई उत्तर नहीं मिला। कि मतलब दो मित्र थे, पैसा कमाना चाहते थे, मगर पैसा कैसे कमाया जाए इस प्रश्न का उत्तर उनके पास नहीं था। तब मैंने अपने मित्र से कहा, यार यह सवाल टलेगा नहीं, चलो इसे हल कर दें, पैसा पैदा करने के लिए कुछ काम धंधा करें। उसी समय दोनों मित्र अलग-अलग दिशाओं में अपनी अपनी किस्मत आजमाने निकल पड़े और पाँच साल बाद दोनों ने वहीं मिलने का वादा किया। तो दोनों मित्र ये सोच ही रहे थे, उन्होंने बोला देखो ये सवाल बड़ा है, ऐसे जाएगा नहीं, हमें कुछ काम करना ही पड़ेगा पैसा कमाने के लिए। तो दोनों ही मित्र अलग-अलग दिशाओं में चले जाते हैं ये वादा करके कि पाँच साल बाद फिर हम लोग इसी जगह यहीं पर मिलेंगे। Torch बेचने की कला। अब उसमें से एक मित्र क्या है जो कहानी सुना रहा है आपको, जिसने दाढ़ी बढ़ाई है, वो है Torch bechne vale. तो अब वो क्या करने लगता है, Torch bechne vale torch बेचने के लिए चौराहे या मैदान में लोगों को इकट्ठा कर लेता और बहुत नाटकीय ढंग से कहता, <coughs> सॉरी, आजकल सब जगह अंधेरा छाया रहता है, रातें बेहद काली हैं, अपना ही हाथ नहीं सूझता, आदमी को रास्ता नहीं दिखता, वह भटक जाता है, उसके पांव कांटों में बिंध जाते हैं, वह गिरता है और उसके घुटने लहूलुहान हो जाते हैं। शेर और चीते चारों तरफ घूम रहे हैं, सांप जमीन पर रेंग रहे हैं, अंधेरा सबको निगल रहा है, अंधेरा घर में भी है, आदमी रात को पेशाब करने उठता है और सांप पर उसका पैर पड़ जाता है, सांप उसे डस लेता है और वह मर जाता है। इस तरह जब टॉर्च वाले की बात सुनकर लोग अंधेरे से भयभीत हो जाते, तब वह कहता, भाइयों यह सही है कि अंधेरा है मगर प्रकाश भी है, वही प्रकाश मैं आपको देने आया हूँ। हमारे सूरज छाप टॉर्च से वह प्रकाश है जो अंधकार को दूर भगा दे। इस प्रकार अपनी बातों से प्रभावित कर Torch bechne vale अपनी टॉर्च बेचने में सफल हो जाता और उसका जीवन सुखपूर्वक कटने लगता। तो यहाँ पे क्या था कि जो मित्र कहानी, दोनों मित्र अलग-अलग हुए, तो एक मित्र जो कहानी सुना रहा है उसने क्या किया, उसने कम पैसा कमाने के लिए टॉर्च बेचने का काम शुरू किया। अब वो टॉर्च कैसे बेचता था, अब ऐसे तो कोई खरीदेगा नहीं, तो वो चौराहे पर नाटक करता, लोगों को भीड़ जमा कर लेता और अपनी बातों से अंधेरे को लेकर लोगों के अंदर डर पैदा कर देता, यहाँ तक कि मौत का डर तक ले आता। अब लोग जब डर जाते तो कहते भाई डर क्यों रहे, भाई इस अंधकार को दूर करने के लिए मेरे पास टॉर्च है। तो बस जब लोगों को डर होता है, भाई डर होता है तो हम कुछ भी काम करते हैं, तो वो लोग टॉर्च खरीद लेते। इस तरीके से उसका धंधा चलना शुरू हो गया और उसने टॉर्च बेचने वो लगा। सभी लोग उससे प्रभावित होते और उसकी टॉर्च बिक जाती।
भव्य पंडाल में बैठा साधु। अब एक मित्र तो Torch bechne vale लगा जो कहानी सुना रहा, अब दूसरा मित्र जो गया था वो क्या कर रहा था। Torch bechne vale वाला मित्र अपने वादे के अनुसार पांच साल बाद वहीं पहुंचा जहां उसे मिलना था। मतलब जो कहानी सुना रहा है उसने उन दोनों मित्रों ने वादा किया था, तो वो पांच साल बाद उसी जगह पहुंच गया जहां वादे के अनुसार पहुंचना था। तो वह उस मित्र को ढूंढने के लिए निकल पड़ा। उसे ढूंढते ढूंढते उसकी नज़र एक मैदान में पड़ी। उसमें खूब रोशनी थी, एक तरफ मंच सजा था, लाउड स्पीकर लगे थे। मैदान में हजारों नर नारी श्रद्धा से झुके बैठे थे। मंच पर सुंदर रेशमी वस्त्रों से सजे एक भव्य पुरुष बैठे थे। वे खूब पुष्ट थे। सा, संवारी हुई लंबी दाढ़ी, पीठ पर लहलाते लंबे केश, वह भव्य पुरुष फिल्मों के संत लग रहे थे। अब वो पांच साल बाद उस जगह पहुंच तो गया, उसने अपने मित्र को ढूंढा मगर वो नहीं पहुंचा, नहीं मिल रहा था। तो वो ढूंढते ढूंढते एक मैदान में पहुंचा जहां पूरी बहुत साज सज्जता सज्जा थी, एक मंच था, मंच पे एक व्यक्ति जो है संत के रूप में बैठा हुआ था। प्रवचन द्वारा लोगों को भयभीत करना। अब वहां पे वो उस व्यक्ति ने जो मंच पे बैठा था साधु, उसने प्रवचन देना शुरू किया और उस प्रवचन के माध्यम से वो वहां उपस्थित सभी लोगों को डरा रहा था। कैसे? लोगों को प्रवचन देता हुआ कह रहा था, मैं आज मनुष्य को एक घने अंधकार में देख रहा हूं, उसके भीतर कुछ बुझ गया है। यह सदी ये अंधकार में है, यह सर्वग्राही अंधकार संपूर्ण विश्व को अपने उदर में छिपाए है। आज मनुष्य इस अंधकार से घबरा उठा है, पदभ्रष्ट हो गया है। आज आत्मा में भी अंधकार है, अंतर की आंखें ज्योतिहीन हो गई हैं, वे उसे भेद नहीं पाती। मानद आनंद आत्मा संतान आत्मा अंधकार में घुटती है। मैं देख रहा हूं मनुष्य की आत्मा भय और पीड़ा से त्रस्त है। अब वो जो मंच पे बैठा व्यक्ति था वो क्या कर रहा था, वो मनुष्यों के अंदर व्याप्त अंधेरे को उजागर कर रहा था। जैसे Torch bechne vale वाला बाहर फैले अंधकार से लोगों को डरा रहा था, वैसे ही वो जो साधु व्यक्ति थे वो मनुष्य के अंदर जो अंधकार है। अब ये अंधकार कैसे है? हमारी बुराइयों को लेकर, हमारे डिप्रेशन को लेकर, काम के फ्रस्ट्रेशन को लेकर, भागती दौड़ती जिंदगी को लेकर, बहुत तरीके से हमारे अंदर अंधकार बैठता है। अब उस अंधकार को लेकर वो प्रवचन के माध्यम से लोगों को डरा रहे थे कि भाई जैसे Torch bechne vale ने डराया, वैसे ये क्या कर रहे थे, अंदर से आत्मा के अंधकार में डराना शुरू किया इन्होंने। प्रवचन द्वारा ज्योति जगाने का आह्वान करना। अब उस Torch bechne vale को ने बाहर का अंधकार दिखाया और अपनी Torch बेची। अब ये साधु महात्मा क्या कर रहे थे, ये अंतरात्मा के अंधकार को दिखा रहे थे और प्रवचन द्वारा ये ज्योति देने की बात कर रहे थे। ये भी धंधा ही चला रहे थे। कैसे? इस प्रकार साधु सर्वप्रथम लोगों को अंधकार से डराता है, तत्पश्चात उन्हें सांत्वना देने के लिए कहता है, भाइयों और बहनों डरो मत, जहां अंधकार है वहीं प्रकाश है। अंधकार में प्रकाश की किरण है, जैसे प्रकाश में अंधकार की किंचित कालिमा है, यानी कि जो प्रकाश होता है उसमें अंधकार भी होता है। देखिए जहां भी प्रकाश होगा उसके जस्ट नीचे की तरफ जो है हमेशा अंधकार रहता है। प्रकाश बाहर नहीं, उसे अंतर में खोजो।
अंतर में बुझी ई उस ज्योति को जगाओ, मैं तुम सबको उस ज्योति को जगाने के लिए आह्वान करता हूँ। मैं तुम्हारे भीतर वही शाश्वत ज्योति जगाना चाहता हूँ। हमारे साधना मंदिर में आकर उस ज्योति को अपने भीतर जगाओ। तो अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने अंतरात्मा के अंधकार को तो लोगों को दिखा दिया, अब वो ज्योति के माध्यम से इन्हें अपना अंधकार दूर कराना था। तो उन्होंने कहा, अपने साधना केंद्र में बुलाया। अब ऐसे अंदर साधना केंद्र में कोई ऐसा एंट्री तो लेगा नहीं, पैसा दीजिए, एंट्री लीजिए और अपने अंदर की ज्योति को जगाइए। तो अब ये भी क्या था, पैसे कमाने का सिर्फ एक धंधा था कि मतलब आप आध्यात्म के को जरिया बनाकर लोगों को डरा रहे हो और पैसा कमा रहे हो। दोनों मित्रों के कारोबार में समानता। अब हमने आपको यहाँ तो बता दिया कि दोनों के मित्रों में कारोबार में समानता था। एक बाहर का अंधकार दिखा रहा था, एक भीतर का अंधकार दिखा रहा था। एक टॉर्च बेच रहा था, पैसे कमा रहा था, और दूसरा आप ज्योति जगाने के नाम पे अपने साधना केंद्र में बुलाकर पैसा कमा रहा था। प्रवचन कर मंच से उतरकर कार चढ़ कार में चढ़ने के क्रम में साधु की दृष्टि जैसे ही टॉर्च बेचने वाले पर पड़ी, वह उसे पहचान लेता है कि यह कोई और नहीं बल्कि अपना पुराना मित्र है। यानी कि वो साधु कौन था जो मित्र बिछड़ कर गया था। एक तो टॉर्च बेचने लगा था और दूसरा क्या था, वो साधु बन गया था। फिर वह उसे अपने साथ कार में बिठाकर अपने बंगले ले जाता है। वहां पहुंचकर दोनों मित्र विगत पांच वर्षों के दौरान हुए अपने कार्यों के बारे में बातचीत करते हैं। टॉर्च बेचने वाला अपने साधु बने मित्र से कहता है, तुम तो जो सब कर रहे हो वही मैं भी अपनी टॉर्च बेचने के लिए कहता हूँ। तुम रहस्यात्मक ढंग से कहते हो और मैं सीधे ढंग से। तुम चाहे कुछ भी कहो, बेचते तो तुम टॉर्च ही हो। तो यहाँ पर टॉर्च बेचने वाला कहता है कि हम दोनों काम तो एक ही कर रहे हैं। क्या मतलब, तुम जो है तुम चीजों को रहस्यात्मक ढंग से लोगों को डरा रहे हो और मैं डायरेक्टली चीजों को डरा देता हूँ। एक तरीके से तुम भी टॉर्च बेच रहे हो जैसा कि मैं टॉर्च बेचता हूँ। कोई भी व्यक्ति दार्शनिक बने, संत बने या साधु बने, अगर वह लोगों को अंधेरे का डर दिखाता है तो जरूर वह अपनी कंपनी की टॉर्च ही बेचता है। इस प्रकार लेखक ने व्यंग्यात्मक शैली में समाज में व्याप्त धर्म के नाम पर गुरुओं, महात्माओं और साधु संतों पर कटाक्ष करते हुए लोगों को जागृत किया है। तो यहाँ पर उन्होंने बताया कि भाई आप जो है जिस तरीके से बेच रहे, मतलब लोगों को डरा रहे हो भीतरी अंधकार से, तो यहाँ पर आप भी एक तरीके से अपनी कंपनी की टॉर्च ही बेच रहे हो। तो इस पूरी इसके चक्कर, ये जितना भी उन्होंने बताया हमारे लेखक हरिशंकर परसाई जी ने, यहाँ पर एक व्यंग किया है उन गुरुओं, महात्माओं, साधु संतों पे जो लोगों को डराते हैं और अपना जो है काम चलाते हैं, यानी कि अपने लिए पैसा कमाते हैं।
Torch bechne vale का साधु बनने का निर्णय। अब जब उसे ये सारा पता चलता है कि भाई इतने इजी वे से हम इतना सारा पैसा कमा सकते हैं, भाई टॉर्च बेचने काम वो वही कर रहा था लेकिन इतने पैसे नहीं कमा पा रहा था जितना साधु कमा ले रहा था, जो उसका मित्र साधु बना था। तो वो बोलता है कि मैं काम तो वही कर रहा हूँ, तो बस थोड़ी कंपनी बदल देता हूँ, ठीक है, सूरज छाप की जगह हम ज्योति साधना बेच लेते हैं, इस तरीके से कर लेते हैं। तो वो टॉर्च बेचने वाला अपने काम को बदलने का निश्चय करता है। क्या वो साधु बनने का निश्चय करता है। टॉर्च बेचने वाले की बातें सुनकर साधु बना उसका मित्र कहता है, तेरी बात ठीक ही है, मेरी कंपनी नई नहीं सनातन है। यानी कि जैसे सूरज की कंपनी, सूरज छाप टॉर्च क्या थी, वो नई कंपनी थी, मगर सनातन धर्म तो बहुत पुराने से है, जब से मनुष्य अस्तित्व में आया तब से सनातन धर्म है। तो उसने बोला कि मेरी कंपनी बहुत पुरानी है, मैं उसको लेकर काम कर रहा हूँ। फिर वह आगे बताता है कि उसकी कंपनी की टॉर्च दुकानों में नहीं बिकती, किंतु अति सूक्ष्म होने पर भी उसका बहुत मूल्य मिल जाता है। कि मतलब जैसे तुम जो टॉर्च बेचते हो वो किसी भी दुकान पर मिल जाएगी, लेकिन जो मैं कम, मैं टॉर्च बेचता हूँ वो आसानी से किसी दुकान पर नहीं मिलेगी। और ये इतनी छोटी होती है लेकिन तब भी इसका मूल्य बहुत अधिक होता है। ये कहकर साधु अपने मित्र को कुछ दिन अपने घर में ठहरने का आग्रह करता है ताकि वह उसके कारोबार का रहस्य जान ले और वह भी धनाढ्य बन सके। तो जो साधु बना मित्रता कहता तुम यहीं रखो, रहो, मेरे काम धंधे को जानो समझो, ताकि तुम भी इसी तरीके से पैसा कमा सको और अमीर बन सको। टॉर्च बेचने वाला दो दिन मित्र के यहाँ रुकने के बाद तीसरे दिन अपनी टॉर्च की बेटी नदी में फेंक देता है और अपने मित्र का रोजगार अपनाने का निर्णय करता है। लेखक को यह सब सुनने के पश्चात टॉर्च बेचने वाला आगे बताता है कि एक महीने बाद वह फिर एक बदली हुई कंपनी के साथ टॉर्च बेचने का अपना पुराना धंधा शुरू कर देगा, जिसके लिए वह दाढ़ी बढ़ा रहा है। तो अब क्या होता है, वो दो दिन तक उस घर में रुकता है, वो साधु के घर में टॉर्च बेचने वाला। दो दिन बाद वो वहां सब कुछ समझने के बाद तीसरे दिन उसकी जो टॉर्च की पूरी पेटी थी जिसे वो बेचता था, उठाकर उसे नदी में फेंक देता है और निश्चय करता है कि वो साधु बन जाएगा। तो अब इधर ये लेखक को ये कहानी सुना रहा होता है, तो लेखक से कहता है कि मैं दो दिन बाद फिर से अपना पुराना धंधा शुरू करूंगा, लेकिन नई कंपनी के साथ, मतलब टॉर्च ही बेचूंगा लेकिन अंदर के अंधकार को मिटाने के लिए अब टॉर्च बेचूंगा, अर्थात अब नई कंपनी से काम शुरू करूंगा। तो ये पूरी कहानी हरिशंकर परसाई जी ने हमारे सामने जो रखी, इसके माध्यम से उन्होंने हमें क्या बताया कि लोग किस तरीके से धर्म के नाम पर व्यवसायीकरण करते हैं, लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं और पैसा कमाते हैं। तो कहानी यहाँ खत्म हो गई। अब इसके आगे के प्रश्न, प्रश्न संख्या एक है, टॉर्च बेचने वाले और लेखक के मध्य क्या बातचीत हुई, वर्णन कीजिए।
Torch bechne vale और लेखक के मध्य क्या बातचीत हुई थी कि भाई वो वहां रोज दिखता था लेखक को, जब नहीं दिखा तो उन्होंने पूछा कि भाई क्या बात हो गई थी कि तुम इतना दाढ़ी वाड़ी बनाए घूम रहे हो, क्या है? तो वही सारी वार्तालाप आपको यहाँ पर लिखनी है। कैसे लिखेंगे देखिए सारी जो बात हुई थी। लेखक ने बहुत दिनों बाद Torch bechne vale को देखा। उसने उससे पूछा, तुम कहाँ गए थे? उसने बताया कि वह बाहर गया था, परंतु इस बार वह बड़ी दाढ़ी और लंबा कुर्ता पहने हुए था। लेखक ने उसके बदले रूप को देखकर पूछा कि अब तुम Torch नहीं बेचते? तो उसने कहा, उसकी आत्मा में प्रकाश फैल गया है, इसलिए अब मैं सूरज छाप Torch नहीं बेचूंगा। लेखक को उसकी बातों से आभास हुआ कि वह सन्यासी बन गया है, मतलब अब उसे आत्मा का, आत्मा के अंदर का प्रकाश जागृत हो गया है। वो Torch का है, उसके आत्मा के अंदर जल गई है। और हरामखोरी पर उतर आया, यानी कि सन्यास ले रहा है और उसकी बातों में जो चपलता थी उससे समझ में आ रहा था कि वो हरामखोरी पर उतर आया है। Torch bechne वालों ने अपने मित्र की Torch के बारे में लेखक को सारा आख्यान बताया और कहा कि अब मैं भी इसी कंपनी का Torch बेचूंगा। फिर उसने पूरी कहानी बताई कि क्यों उसने ये अपना धंधा चेंज किया और उसने ये निश्चय किया कि अब वो भी Torch ही बेचेगा दो दिन बाद, लेकिन कंपनी बदल कर वो Torch को बेचेगा। प्रश्न संख्या दो है, दोनों दोस्तों ने पैसा कमाने के लिए क्या योजना बताई? यानी कि जो दो दोस्त थे उन्होंने पैसा कमाने के लिए क्या योजना बनाई? भाई पैसे नहीं थे तो उन्होंने बोला कि हम अलग-अलग रास्ते जाते हैं, ठीक है, और जाकर पैसा कमाते हैं और पांच साल बाद हम यहीं पर मिलेंगे। तो एक Torch बेचने लगा और एक साधु बन गया था। तो क्या हुआ, दोनों दोस्त एक सा, एक साथ एक ही स्थान पर बैठे थे, सोच रहे थे पैसा कैसे पैदा करें। इस प्रश्न का कोई हल उन्हें नहीं मिल रहा था। उन्होंने पैसा कमाने के लिए काम धंधा करने का निर्णय किया। इसके बाद दोनों दोस्त अपनी अपनी किस्मत आजमाने के लिए अलग-अलग दिशा में चले गए और पांच साल बाद उसी स्थान पर मिलने का निश्चय किया। एक दोस्त ने Torch बेचने का काम शुरू किया और दूसरा साधु बन गया। तो इस तरीके से वो दोनों पैसा कमा रहे थे। प्रश्न संख्या तीन है, दोनों मित्रों ने एक ही दिशा में चलने का निर्णय क्यों नहीं लिया? क्या था, वो एक ही दिशा में चलने का निर्णय क्यों नहीं लेते? भाई एक ही दिशा में चलते तो एक ही काम मिलता, अलग-अलग दिशा में उन्होंने अपने हिसाब से काम ढूंढा। दोनों मित्रों ने पैसा कमाने के लिए काम धंधा शुरू करने का सोचा और दोनों एक ही दिशा में ना जाने में जाने लगे। तभी Torch बेचने ने कहा, नहीं, किस्मत आजमाने वालों की जितनी पुरानी कथाएं मैंने सुनी है सब में वे अलग-अलग दिशा में जाते हैं। साथ जाने से किस्मतों को के टकरा कर टूटने का डर रहता है। मतलब अब मान लो कोई एक काम Torch बेचने वाले को भी और दोनों मित्र को एक ही काम अच्छा लगता है, फिर दोनों की मित्रता में खलल आता है, दोनों की किस्मतें भिड़ जाती हैं। हम एक ही काम आप आजमाएंगे और एक दूसरे से ही भिड़ने लगेंगे। तो इसे अलग-अलग रास्ते जाओ और अपने अपने रास्ते से काम ढूंढो।
इसलिए दोनों एक दिशा में ना जाकर अलग अलग दिशाओं में जाने का निर्णय करते हैं। तो किस्मत टकराने का तात्पर्य यहाँ पर यह होता है कि हम दोनों अगर एक ही काम अच्छा लगा तो एक ही करेंगे, और एक ही भी क्या होगा, हम दोनों आपस में ही भिड़ेंगे, ना तुम्हारा प्रॉफिट होगा ना मेरा प्रॉफिट होगा। मतलब हम दोनों या तो लॉस में जाएंगे या मार्जिन प्रॉफिट में जाएंगे, जो भी हमारा रहेगा उस पर रहेगा। तो ये हमारा किस्मत टकराने का एक भेद रह जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, Torch bechne vale किस नाटकीय ढंग से अपनी Torch बेचता था, वर्णन कीजिए। कैसे करता था? वो लोगों को बाहर का अंधकार दिखाता था, पशु है, पक्षी है, अंधकार है, सांप रेंग रहे हैं, रात में तुम पेशाब करने उठो, पैर पड़ जाए तो सांप तुमको डस ले तो तुम मर जाओगे। इस तरीके से लोगों के अंदर डर पैदा करता था वो अंधकार को लेकर। Torch bechne vale चौराहे व मैदान में लोगों को इकट्ठा कर लेता और नाटकीय ढंग से ये उसकी विशेषता को व्यक्त करता हुआ कहता, आजकल सब जगह अंधेरा छाया रहता है, रातें बेहद काली होती हैं, हाथ ही हाथ को नहीं सूझता, आदमी को रास्ता नहीं दिखता, वह भटक जाता है, उसके पांव कांटों से बिंध जाते हैं, वह गिरता है और उसके घुटने लहूलुहान हो जाते हैं। उसके आसपास भयानक अंधेरा है, शेर और चीते चारों तरफ घूम रहे हैं, सांप जमीन पर रेंग रहे हैं, अंधेरा सबको निगल रहा है, अंधेरा घर में भी है। आदमी रात को पेशाब करने उठता है और सांप पर उसका पांव पड़ जाता है, सांप उसे इस सांप उसे डस लेता है और वह मर जाता है। जब सभी लोग उसकी बातें सुनकर अंधेरे से डर जाते हैं तब उस उनसे अपनी सूरज छाप Torch खरीदकर अंधेरा दूर कर लेने की बात करता है। इस प्रकार भरी दोपहरी में वह लोगों को अंधेरे से डराकर अपनी Torch बेच रहा बेचा करता था। तो इस तरीके से रात के अंधकार में लोगों के जीवन के ऊपर जो संकट आता है उसको लेकर लोग भय लोगों को भयभीत करता, और जब लोग डर जाते तो उनको रोशनी यानी प्रकाश बेचता। किसके माध्यम से? अपनी सूरज छाप Torch के माध्यम से। तो इस तरीके से वो लोगों को डराकर अपनी Torch बेचा करता था। तो ये पूरा अध्याय खत्म हो गया, कुछ क्वेश्चंस भी हमने आपको बता दिए, तो पूरा चैप्टर हमने आपको रिवीजन भी करा दिया कि फटाफट इस चैप्टर में क्या क्या चीज़ें हैं हमने सभी मेन बता दी। तो ये रिवीजन पर्पज से था, याद रखिएगा। इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन पहले कराया हुआ है, एनसीईआरटी सोल्यूशन भी करा चुकी हूँ, तो उनको आप ज़रूर पढ़िएगा, फिर ये रिवीजन करिएगा, क्योंकि जब हम कोई पहली बार चीज़ पढ़ते हैं तो डिटेल में ही हमें पढ़ना चाहिए। तो जब भी आपका एग्ज़ाम हो, टेस्ट हो, तब आप ये वीडियो का रिवीजन कर सकते हैं और फटाफट अच्छे से अपना एग्ज़ाम भी दे सकते हैं। तो ये जो हमारा चल रहा है आपका, हम पढ़ रहे थे अपना one shot revision. तो one shot revision हम देखें कैसे?
कहाँ पर देखें, क्या करें, या अगर इस चैप्टर का हम डिटेल एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं तो हम कहाँ देखें। तो उसके लिए सिंपल है, आपको हमारे चैनल Magnet Brains पर आना है। जैसे ही आप यहाँ पर आओगे तो आपके सामने जो पेज ओपन होगा उसमें आपको दिखेगा सीबीएसई इंग्लिश मीडियम। तो आप सीबीएसई इंग्लिश मीडियम जैसे ओपन करोगे उसके बाद आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी होगी। अब आपकी क्लास क्या है, इलेवेंथ, तो आप इलेवेंथ को क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इलेवेंथ में पढ़ाए जाने वाले सारे ही आपके सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। तो जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है आपको वहाँ पर वॉच now लिखा हुआ है। अब मान लीजिए आपको हिंदी अगर देखना है तो वहाँ पर आप वॉच now लिखा है उसको आप क्लिक करोगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर देखिए हिंदी की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। तो जो भी बुक पढ़नी है आपको, जो भी चैप्टर पढ़ना है आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने वीडियो स्टार्ट हो जाएगा इस तरीके से। वीडियो देखिए, अपनी सभी डाउट्स को क्लियर कीजिए, लेकिन ध्यान रखिएगा कि आप जब भी जो भी, जैसे आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो आप डिटेल एक्सप्लेनेशन देखेंगे, एनसीईआरटी सोल्यूशन देखेंगे। इसके अलावा हमारा सारा ही मटेरियल एमसीक्यूज़ भी है, वन शॉट भी है, टेस्ट पेपर्स भी हैं, बहुत सारा कुछ है। तो आप अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार से सारे वीडियोस देखते जाइए और जितनी बार भी देखना हो उतनी बार देखिए, क्योंकि ये 100% फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आपसे कुछ भी पेमेंट नहीं लिया जाता है। जो भी वीडियो जितनी बार आपको देखना है बिल्कुल टोटली फ्री, सारा कंटेंट टोटली अरेंज है, कहीं इधर उधर आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसीलिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.